हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Amrita kitchen with fun में। तो दोस्तों, आज मैंने patta gobhi से बढ़िया सा मस्त करारा नाश्ता बनाकर तैयार किया। अगर आपको भी ऐसा करारा नाश्ता खाने की आदत है तो हमारे फुल वीडियो को देखिए, एंड तक ज़रूर देखें, तभी आपको सही से समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले हम patta gobhi को अच्छे से क्रश करेंगे। आप चाहो तो इसको बारीक बारीक काट भी सकते हैं। फिर मैंने एक आलू लिया, आलू को ऊपर से अच्छे से छिलका निकाल दिया है। उसके बाद इसे भी हम क्रश कर देंगे और दोनों को क्रश करने के बाद अब हम आलू को धुलेंगे, क्योंकि इसमें स्टार्च ज़्यादा होता है तो वो निकल जाए, इसलिए हमने इसे दो बार अच्छे से वॉश कर दिया है। इसका सारा स्टार्च निकल गया और आलू बढ़िया लच्छेदार हो गए हैं। अब इसमें हम गोभी को भी ऐड कर देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छे से ऐड करने के बाद इसमें कुछ हरे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि प्याज, मिर्ची, धनिया। इन तीनों चीज़ों को डालने के बाद फिर इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे कि थोड़ी सी अजवाइन और थोड़ा सा गरम मसाला, चाट मसाला, थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे पिसी हुई, जिससे अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें कुछ आइटम जो आप चाहें, आपको जैसा चटपटा पसंद हो और भी कुछ यूज कर सकते हैं। हमने इसमें इतना ही आइटम डाला है क्योंकि कम आइटम में भी ये बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। आपके पास जितना सामान हो आप उस हिसाब से नमक डाल सकते हैं। मैंने इसमें डेढ़ चम्मच नमक डाला है। तो अब हम इन सबको अच्छे से हाथों से मिक्स कर देंगे और ये आराम से मिक्स हो जाएगा। फिर हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। चावल का आटा इसमें अगर आपके पास रखा हो तो आप उसे डाल सकते हैं, वरना चावल को पीस कर डाल सकते हैं। और फिर इसमें एक कटोरी मैंने बेसन डाला है। दोनों एक एक कटोरी डाले हैं, चावल का आटा भी एक कटोरी और बेसन भी एक कटोरी, और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसे 10 मिनट के लिए रख के छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद देखेंगे ये अच्छे से फूल चुकी है सूजी और ये अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट सा हो चुका है और इसकी आसानी से हम जैसे चाहें वैसे शेप दे सकते हैं। तो मैं इसका टिक्की जैसा शेप दूंगी, क्योंकि जो आलू टिक्की होती है वैसा ही शेप देने में ये अच्छे लगते हैं और सिक भी अच्छे जाते हैं। तो मैंने बढ़िया से इनको बना लिया है। हाथों में थोड़ा सा लेंगे, फिर उसको थोड़ा दबाएंगे और टिक्की जैसा शेप दे देंगे। फिर इसके बाद हम क्या करेंगे, सभी बनाने के बाद अब हम कढ़ाई रख देंगे और उसमें तेल डाल देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसे डालेंगे और इन्हें थोड़ा कम ही गैस करके सेकेंगे। मीडियम गैस पे सेकेंगे ना तो बहुत अच्छे एकदम बढ़िया करारे करारे सेक के तैयार हो जाएंगे। तो देखिए इनको हम एक सेकंड के लिए डले रहने देंगे, फिर देखेंगे अगर इनका थोड़ा सा भी कलर चेंज लग रहा हो तो इन्हें हम पलट देंगे। ये करीब एक मिनट में अच्छे से नीचे से पककर तैयार हो गए हैं। एक मिनट बाद हम इनको पलट देंगे और फिर देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा गोल्डन कलर हो गया है और आप देख सकते हैं कितने वाव, कितने लाजवाब लग रहे हैं। दोस्तों यकीन नहीं मानेंगे आप, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये। एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। और मुझे तो अभी मुंह में पानी आ रहा है और मैंने तो बनाने के तुरंत बाद खा भी लिया। आप लोग का भी यही मन करेगा कि हम भी खा लें। और वाह कितना टेस्टी, वाह मेरा तो मन कर रहा है मैं दोबारा से बना के और अभी के अभी खाऊं।